हेलो फ्रेंड्स, आप सबका अपने YouTube channel JVS study point में स्वागत है। आज हम हाई स्कूल के केमिस्ट्री का थर्ड लेक्चर लेकर आए हैं। उससे पहले मैंने फर्स्ट और सेकेंड को डिस्कस कर दिया हूँ। यदि आपने मेरे पहले व दूसरे एंड मतलब फर्स्ट और सेकेंड लेक्चर को नहीं देखे तो आप ज़रूर से देखें। उसके बाद ही आप तीसरे लेक्चर को देखिए, जिससे कि आपको सभी चीज़ आसानी से समझ में आ जाए। तो चलिए फिर हम अपना लेक्चर शुरू करते हैं कि हमें आज के लेक्चर में क्या पढ़ना है। जैसा कि हमारा पहला टॉपिक है अपचयन या फिर रिडक्शन। जो अपचयन होता है वह ऑक्सीडेशन यानी ऑक्सीकरण का जस्ट व्युत्क्रम होता है। अब आप पढ़े हैं कि ऑक्सीकरण में इसमें क्या होता है, ऑक्सीकरण ऑक्सीजन का योग होता है जबकि हाइड्रोजन का ह्रास होता है। लेकिन अपचयन में क्या, उसका जस्ट उल्टा, वह अभिक्रिया जिसमें ऑक्सीजन का ह्रास या फिर कमी होता है तथा हाइड्रोजन का योग होता है एवं इलेक्ट्रॉन की प्राप्ति होती है, ऐसे अभिक्रिया को हम कहते हैं अपचयन अभिक्रिया या फिर रिडक्शन अभिक्रिया। अब यहाँ पर देखिए कि जो कॉपर है डाइऑक्साइड मतलब सी यू ओ है, अब उससे देख रहे हैं कि जो उत्पाद बन रहा है उससे हमारा ऑक्सीजन अलग हो जा रहा है। अब देखिए इसे इससे सी यू ओ से ऑक्सीजन का ह्रास हो जा रहा है, ह्रास मतलब ऑक्सीजन निकल जा रहा है। तो देखिए यहाँ पर निकल गया, मतलब कि यहाँ पर क्या हुआ, ऑक्सीजन निकल गया। अब यहाँ पर क्या हुआ, कॉपर का अपचयन हो गया। ठीक उसी प्रकार से अब यहाँ पर देखिए ऑक्सीजन सॉरी अब यहाँ पर क्लोरीन है, अब उस क्या कर रहा है, कॉपर से रिएक्शन कर रहा है। तो अब क्या कर रहा है, इसमें इलेक्ट्रॉन का संयोग हो रहा है। वैसे ही इसमें देखिए अब क्या हुआ, ऑक्सीजन यहाँ से निकल गया तो यहाँ पर हमारा क्या हो गया, रिडक्शन हो गया। अब क्या हुआ, यहाँ पर इलेक्ट्रॉन की देखिए यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन की कमी है, यदि इसमें एक इलेक्ट्रॉन दे दिया जाता है तो क्या बच जाता है, सोडियम। तो यहाँ पर देखिए क्या हुआ, इलेक्ट्रॉन की प्राप्ति हुई है, <coughs> इलेक्ट्रॉन की प्राप्ति हुई है। आई होप आपको ऑक्सीकरण और अपचयन बहुत अच्छे से समझ में आ गया है। यदि ना आया हो तो हमें कमेंट में आप कर बता सकते हैं। अब देखिए अब ऑक्सीकारक एजेंट या ऑक्सीडेशन एजेंट क्या होता है। ये कुछ और नहीं, यह ऑक्सीकरण अपचयन ही है। देखिए जैसे कि हमने डिफिनेशन में बता दिया है क्या, किसी रासायनिक अभिक्रिया में जिस पदार्थ का अपचयन होता है उसे हम ऑक्सीकारक कहते हैं। मतलब जिस पदार्थ का हमारा अपचयन होगा उसे कहेंगे हम ऑक्सीकारक। देखिए और या फिर दूसरा डिफिनेशन है, वह पदार्थ जो अभिक्रिया में इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है या फिर इलेक्ट्रॉन को प्राप्त करता है। जस्ट इसके पीछे हम बताएँ कि इलेक्ट क्या होगा, अपचयन में इलेक्ट्रॉन की प्राप्ति होती है। ठीक वही लिखा है, जो पदार्थ इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करता है मतलब प्राप्त करता है उसी को हम क्या कहते हैं, ऑक्सीकारक। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या आयोडीन है, टू आई माइनस लिखा है, लेकिन यहाँ पर देख रहे हैं यहाँ क्लोरीन है और क्लोरीन पे टू माइनस हो जा रहा है। इसके कहने का मतलब है कि यहाँ क्लोरीन पे कोई पॉजिटिव या निगेटिव चार्ज नहीं था, लेकिन यहाँ पर है। क्यों? क्योंकि क्लोरीन ने आयोडीन का इलेक्ट्रॉन ले लिया। अब इलेक्ट्रॉन ले लिया मतलब इलेक्ट्रॉन को प्राप्त कर लिया। यहाँ पर क्लोरीन का क्या हो गया, अपचयन हो गया। तो यहाँ पर क्लोरीन को हम क्या कहेंगे, ऑक्सीकारक कहेंगे। I hope आपको समझ में आ गया होगा। जिस पदार्थ का अपचयन होता है वह ऑक्सीकारक कहलाता है। अब देखते हैं अगला हमारा क्या है, ऑक्सीकारक आपको समझ में आ गया है। अब हमारा हो गया अपचायक। अपचायक क्या होता है, जिस प्रकार से ऑक्सी का जिसका अपचयन होता है उसे ऑक्सीकारक कहते हैं। ठीक उसी प्रकार से जिस पदार्थ का ऑक्सीकरण होता है उसे हम अपचायक कहते हैं। जैसे यहाँ पर डिफिनेशन में हमने लिख दिया है, किसी रासायनिक अभिक्रिया में जिस पदार्थ का ऑक्सीकारक या सॉरी ऑक्सीकरण होता है उसे हम क्या कहते हैं, अपचायक कहते हैं। या फिर यहाँ पर इसको दूसरे लिख दिए हैं, अपचायक वह पदार्थ है जो किसी भी अभिक्रिया में इलेक्ट्रॉन को त्यागता है। यहाँ पर क्या करना है, जो इलेक्ट्रॉन को त्यागेगा वो क्या कहलाएगा, ऑक्सीकारक कहलाएगा। अब हम जानते हैं क्या ऑक्सीकरण में इलेक्ट्रॉन की कमी होती है तो उसे हम क्या कहते हैं, ऑक्सीकरण कहते हैं। ठीक उसी प्रकार से अब यहाँ पर देखिए आयोडीन पे यहाँ टू माइनस है, मतलब यहाँ पर उसमें माइनस चार्ज है, इलेक्ट्रॉन की अधिकता है, लेकिन यहाँ पर क्या हो गया, इलेक्ट्रॉन पर जीरो चार्ज, मतलब कोई चार्ज नहीं है। तो इलेक्ट्रॉन ने क्या किया, यहाँ पर इलेक् जो हमारा आयोडीन था दो इलेक्ट्रॉन को निकाल दिया। निकाल दिया तो क्या हुआ, इसमें इलेक्ट्रॉन की कमी हो गई। तो जिस पदार्थ में इलेक्ट्रॉन की कमी होती है वो उसका क्या कहता है, ऑक्सीकरण हो गया। तो हम जानते हैं क्या, जिस पदार्थ का ऑक्सीकरण होता है उसे हम क्या कहते हैं, अपचायक कहते हैं। तो देखिए क्या हुआ, मतलब यहाँ जो टू आई है मतलब आयोडीन का जो दो परमाणु है उसका क्या हो गया, हमारा हमारा हो गया अपचायक। I hope आप सबको समझ में आया होगा। अब देखते हैं अगला टॉपिक है रेडॉक्स अभिक्रिया।
अब देखते हैं रेडॉक्स अभिक्रिया हमारा क्या होता है। लिखे हैं रेडॉक्स अभिक्रिया, वह अभिक्रिया जिसमें ऑक्सीकरण व अपचयन दोनों होता है, ऐसे अभिक्रिया को हम रेडॉक्स अभिक्रिया कहते हैं। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ C U O plus H two अब बन गया उत्पाद में C U plus H two. अब देख रहे हैं क्या यहाँ पर कॉपर में ऑक्सीजन जुड़ा है, लेकिन इसमें देख रहे हैं उत्पाद में ऑक्सीजन निकल गया। तो इसके कहने क्या है, अब किसी पदार्थ से ऑक्सीजन का अलग होना या फिर ह्रास होना क्या कहलाता है, अपचयन। अब देखिए इस प्रक्रिया का क्या है, अपचयन। अब जानते हैं दूसरा कि किसी पदार्थ से ऑक्सीजन का जुड़ना ऑक्सीकरण कहलाता है। अब देखिए यहाँ पर हाइड्रोजन में ऑक्सीजन नहीं था, लेकिन यहाँ पर क्या हुआ, ऑक्सीजन जुड़ गया, तो उससे क्या हो गया, यहाँ पर हाइड्रोजन का ऑक्सीकरण हो गया। तो यदि किसी अभिक्रिया में अपचयन और ऑक्सीकरण दोनों साथ साथ हो रहा है तो ऐसी अभिक्रिया को हम कहते हैं क्या, रेडॉक्स अभिक्रिया कहते हैं। I hope आपको समझ में आ गया होगा। अब अगला टॉपिक देखते हैं हमारा क्या है। हमारा अगला टॉपिक है संक्षारण, कोरोजन। अब देखते हैं कि हमारा कोरोजन क्या होता है। लिखा गया है जब किसी धातु या फिर जब कोई धातु अपने आसपास अम्ल आर्द्रता आदि के संपर्क में आती है तो वह संक्षारित हो जाती है। इस प्रक्रिया को हम संक्षारण कहते हैं। जैसे आप जानते हैं कि यदि लोहे की किसी चीज़ को खुले वातावरण में रख देते हैं तो वह क्या करता है, वातावरण की नमी को अवशोषित कर उसमें जंग लगना शुरू हो जाता है। कुछ संक्षारण कुछ और, और प्रक्रिया नहीं है, लोहे में जंग लगना ही हमारा संक्षारण कहलाता है या फिर कोरोजन कहलाता है। अब देखिए संक्षारण होगा तो वह मटेरियल क्या होगी, धीरे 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 कर समाप्त होती जाएंगी। ऐसे यहाँ पर एग्जाम्पल में लग रख दी है कि लोहे में जंग लगना या चांदी के ऊपर काली परत इत्यादि, ये सब क्या होंगे, संक्षारण के कारण होंगे। यह क्यों आता है, क्योंकि जानते हैं हमारे वातावरण में, इन्वायरमेंट में क्या होती है, नमी उपस्थित होती है, नमी यानी जलवाष्प, वेपर उपस्थित होती है और उसमें एसिड भी उपस्थित होती है। जब यह किसी धातु के संपर्क में आती है तो उसको क्या कहते हैं, संक्षारित कर देती है अथवा उसमें जंग लगना शुरू कर देती है। यही प्रक्रिया हमारी क्या कहलाती है, संक्षारण कहलाती है। I hope आपको समझ में आ गया होगा। अब देखते हैं हमारा अगला टॉपिक क्या है। हमारा अगला टॉपिक है विकृत गंधिका। विकृत गंधिका क्या होती है, अब इसको थोड़ा सा समझ लीजिए कि विकृत गंधिका क्या होती है। जैसे हम लिख दिए हैं, जब तेल तथा वसा युक्त खाद्य पदार्थ अपचयित हो जाते हैं, तब ये विकृत गंधिका होती हैं तथा इनकी गंध तथा स्वाद परिवर्तित हो जाती है। इस घटना को विकृत गंधिका कहते हैं। अब हम जानते हैं कि जब कोई तैलीय पदार्थ या वसायुक्त मटेरियल को हम रखते हैं तो उसको जब कुछ समय बाद जब उसको खाया जाता है तो क्या उस गंध आने लगता है और उसका स्वाद परिवर्तित हो जाता है। यही प्रक्रिया हमारे क्या कहलाती है, हमारे कहते हैं विकृत गंधिका। मतलब क्या हो गया, यदि किसी मटेरियल को हम मैक्सिमम टाइम रख दें तो क्या होता है, उसमें दुर्गंध आना शुरू हो जाता है। इसी प्रक्रिया को हम कहते हैं क्या, विकृत गंधिका। अब इसको रोकने का उपाय क्या है, अब रोकने का उपाय भी देख लेते हैं क्या उपाय है इसका। इसका उपाय है खाद्य पदार्थों को वायुरोधी पात्रों में रखना। मतलब हम वहाँ पे रखेंगे जहाँ पर क्या हो, हमारा वायु न हो। वायु मतलब क्या होगा, उसमें बैक्टीरिया या फिर जीवाणु या विषाणु उसे सक्रिय न हो पाए। ऐसा निम्न ताप पर पके हुए खाने का प्रशीतलन करना, मतलब कि यदि कोई खाना बन गया है तो उसको हम फ्रिज में रखते हैं कि हमारा क्या हो, ख़राब ना हो, नहीं तो क्या होगा, उससे दुर्गंध आना शुरू हो जाता है। ये सब क्या है, विकृत गंधिका है। यदि दुर्गंध नहीं आना चाहिए। अब ऐसे खाद्य पदार्थ जैसे आलू, चिप्स आदि की पैकिंग में ऑक्सीजन को ऑक्सीजन को हटाकर उसके स्थान पर नाइट्रोजन गैस भर देते हैं। अब जानते हैं कि <coughs> हम लोग क्या खाते हैं, वेफर खाते हैं या चिप्स खाते हैं, तो उसमें ऑक्सीजन गैस नहीं भरा जाता है, उसमें क्या ऑक्सीजन गैस को निकाल कर नाइट्रोजन गैस भरा जाता है। क्यों भरा जाता है? क्योंकि उसमें क्या होता है, फंगस, फंगस यानी कवक जीवाणु सक्रिय न हो पाए। यदि वह सक्रिय हो जाएँगे तो क्या करेंगे, उस चिप्स को ख़राब कर देंगे और दुर्गंध आने लगेगा। इसलिए क्या होता है, हम ऑक्सीजन गैस को निकाल कर वहाँ पर नाइट्रोजन गैस को भर देते हैं कि ये सब गंध न आए। और दूसरा क्या हो गया, खाद्य पदार्थों तथा पके हुए भोजन को सीधे सूर्य के प्रकाश के संक्रमण से बचाए रखना। अब हमको क्या होगा ना, खाद्य पदार्थों को हमें क्या होगा, सूर्य के प्रकाश से बचाए रखना होगा। I hope आपको समझ में आया होगा कि हम विकृत गंधिका को रोकने का हमारा क्या-क्या उपाय है। अब कहते हैं क्या उत्क्रमणीय अभिक्रिया, अब एक है व्युत्क्रमणीय अभिक्रिया। अब उत्क्रमणीय अभिक्रिया क्या होती है, वह अभिक्रिया जो दोनों दिशाओं में एक समान रूप से होती है उसे कहते हैं हम व्युत्क्रमणीय अभिक्रिया। और एक अनुत्क्रमणीय अभिक्रिया वह अभिक्रिया जो एक ही दिशा में हो, तो ऐसी अभिक्रिया को हम क्या कहते हैं, अनुत्क्रमणीय अभिक्रिया। तो I hope आपको यह समझ में आया होगा। यदि आपको किसी टॉपिक में दिक्कत है तो हमें कमेंट कर बता दीजिएगा। आज हमारा पार्ट एक chemical and Chemical Reaction and Equation समाप्त होता है। और अगले लेक्चर में मैं आपके लिए इससे संबंधित कुछ क्वेश्चन लेकर आऊँगा और डिस्कस करूँगा। और आपको समीकरण को संतुलित करने के लिए भी क्वेश्चन लेकर आऊँगा, जैसे कि मैंने एक क्वेश्चन को डिस्कस कर दिया। यदि आपको और वीडियो चाहिए तो हमें कमेंट कर ज़रूर बताइएगा। आज के वीडियो में बस इतना ही, धन्यवाद।